Welcome back to my channel guys. आज की इस वीडियो के अंदर हम पीजीटी Geography का क्वेश्चन पेपर सॉल्व करेंगे और ये जो पीजीटी Geography का है थर्ड लेवल, ठीक है, तो Geography का है ये पेपर भाई दो ट्वेंटी ट्वेंटी दो हज़ार बीस का पेपर है, PGT level third level for lecturer. Okay, तो ये Htet का पेपर है, तो इसको मैं दोबारा सॉल्व करवा रही हूँ। एक बार पहले भी मैंने अपने चैनल पर करवाया हुआ है, पर उसमें कुछ मिनट के बाद आवाज़ नहीं आई तो काफ़ी स्टूडेंट बोल रहे थे, इसलिए मैं आपके साथ इस पेपर को दोबारा डिस्कस करने जा रही हूँ, तो ध्यान से कीजिएगा। तो इसमें आता है क्वेश्चन नंबर 91, ये पहला क्वेश्चन है Geography का, 2020 पेपर है Htet का। निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है, हमें बताना नहीं है। सुई, पत्ती, शंकु वृक्ष, सप्रूस और फर, ये बिल्कुल ठीक है भाई, क्योंकि ये आपकी ऊंचाई पर पाए जाते हैं। मानसूनी वनों में साल सागवान आते हैं। मध्य अक्षांशीय रोजवुड, आयरनवुड, ये रोंग है, क्योंकि रोजवुड और आयरनवुड ये बहुत अधिक ऊंचाई पर पाए जाते हैं, मध्य अक्षांशों में नहीं, ठीक है, उच्च अक्षांशों पर पाए जाते हैं ये, ठीक है, तो आपके ध्रुवीय इलाकों में। और सवाना में चपटे और मुकुट वाले पेड़, तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट रहेगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 92, हमें आंतरिक संरचना के बारे में जो कथन गलत है उसको बताना है। तो भाई एस्थेनोस्फीयर आंशिक रूप से पिघला हुआ है, बिल्कुल करेक्ट, कुछ पिघला हुआ है, कुछ आपका गाढ़ा गाढ़ा है, कुछ नहीं भी पिघला हुआ है, तो आंशिक वर्ड यूज़ किया हुआ है, बिल्कुल करेक्ट है। पृथ्वी का क्रोड निकल और लोहे से बना है, बिल्कुल राइट, इसलिए इसे नीफे भी कहते हैं, सभी जानते भी होंगे। पृथ्वी का भूपृष्ठ अधिकांशतः मैग्नीशियम से निर्मित है, यानी क्रस्ट की बात करें तो हमारी केवल मैग्नीशियम से थोड़ी ना निर्मित है। मैग्नी देखो सिलिका प्लस मैग्नीशियम, यानी सिलिका भी तो है सीमा, ठीक है, तो यहाँ पर ये ऑप्शन हमारा गलत है, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। पृथ्वी का अधिकतर भाग मेंटल है, बिल्कुल राइट, क्योंकि मेंटल हमारी पृथ्वी के अधिकतर भाग पर है, अधिकतर वर्ड लिखा हुआ है ना, सारा लिखा होता तो ये भी गलत हो जाता, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 93, अल्यूशियन और मेरियाना खाइयों का निर्माण हुआ है। अब ये देखो पहले ये खाइयाँ है किसमें भाई, प्रशांत महासागर में है, किसमें है, प्रशांत महासागर। अब प्रशांत महासागर का जो किनारा है वो किस प्रकार का किनारा है, वो अभिसारी किनारा है, ठीक है, प्रशांत महासागर का किनारा प्लेटों का अभिसारी किनारा, तो राइट आंसर हो जाएगा हमारा अभिसारी प्लेट किनारों के सहारे, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी। अपसारी नहीं आएगा, अपसारी में हमारी मध्य अटलांटिक कटक आती है, अफ्रीका की महान भ्रंश घाटी आती है अपसारी में, और भाई आपके लाल सागर और भूमध्य सागर को जो अलग करती हुई घाटी है वो आती है, ठीक है, अभिसारी में आएगा ये। प्रशांत महासागर के किनारे पर जो भी आपकी जितने भी द्वीप है वो सभी द्वीपों का निर्माण अभिसारी प्लेट किनारों के सहारे से हुआ है, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट आता है चंद्रमा की किस प्रावस्था में लघु ज्वार आता है। देखो ये अभी मैंने अपने एक दो दो दिन पहले चैनल पर करवाया ये, तो भाई प्रथम और तृतीय चतुर्थांश पर। देखो लघु ज्वार में आप सबको पता है तीनों समकोण पर होते हैं इस तरीके से, तीनों समकोण पर होते हैं। और ये जो स्थिति होती है ना, कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष की अष्टमी को होती है, ठीक है। पूर्णिमा अमावस्या के दिन आपका व्रत व्रत यानी बड़े लेवल का टाइड आता है और छोटे लेवल का टाइड कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष की अष्टमी को आता है, जिसे प्रथम और तृतीय चतुर्थांश भी बोलते हैं। तो राइट ऑप्शन हमारा ये हो जाएगा। अमावस्या और पूर्णिमा पर क्या आता है? व्रत ज्वार आता है। तो option number A is correct. Next आता है क्वेश्चन नंबर 95, निम्न में से काष्ठ स्थलाकृति हम्स को हम किससे मिला सकते हैं? तो भाई इंसेलबर्ग से। इंसेलबर्ग इस तरीके की आकृति होती है, ठीक है, पवनों द्वारा निर्मित आकृति है इंसेलबर्ग। तो हम्स को हम किससे मिला सकते हैं? इंसेलबर्ग से। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 96, एक पुनर्युवित स्थलाकृति के लक्षण है। पुनर्युवित यानी एक नदी है जो बहन पहाड़ों से निकलकर बहना शुरू हुई और धीरे धीरे वो डेल्टा में पहुंच गई, यानी समुद्र में पहुंच गई। तो ये जो फीचर होता है ये एक नॉर्मल स्थलाकृति होती है। पुनर्युवित क्या होता है कि नदी में एकदम से वो डेल्टा, पानी की मात्रा यहाँ पर कम हो गई है, पर नदी में एकदम से अचानक से बहुत सारा पानी आ जाए, वो फिर दोबारा से कटाव करने लग जाए, फिर दोबारा से नई नई संरचनाएँ बनाने लग जाए, है ना। तो इस तरीके की जो स्थलाकृति होती है उसे बोलते हैं पुनर्युवित स्थलाकृति। अब इसमें देखो ध्यान से, जब नदी में दोबारा से पानी आ जाएगा, वो दोबारा से जवान हो जाएगी, तो नदी वेदिकाएं बनाएगी, ठीक है। आपके अगर हम बात करें विसर्प भी, यानी पर पानी की मात्रा ज़्यादा होगी, कोई पर्वत बीच में आ गया तो उसके साइड से बहना शुरू कर देगी, यानी मियांडर्स भी बनाएगी। निक पॉइंट, ये तो लास्ट पॉइंट है, ये तो रिवर ने बनाना ही बनाना है। संरचनात्मक जो सोपान होते हैं ना, ये रिवर नहीं बनाती, तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। पुनर्युवित अगर हम बात करें या पुनर्युवित की बात है, एक नॉर्मल स्थलाकृति में तो ये चारों बनते हैं, बट पुनर्युवित यानी नदी दोबारा से जवान हो गई तो आ बा धा संरचनात्मक सोपान नहीं बनाएगी। नेक्स्ट आता है भाई भू संपत्ति मानचित्र के लघुकरण हेतु, यानी कोई भू आपका संपत्ति का, भूमि की प्रॉपर्टी का कोई पेपर है, उसको शॉर्ट करने के लिए हम किस विधि का यूज़ नहीं करेंगे। तो वर्ग विधि तो यूज़ होती है, स्क्वायर मेथड के द्वारा बड़ा छोटा किया जाता है, समरूप त्रिभुज मिति के द्वारा भी, ठीक है, कैमरा लुसेड़ा विधि भी, बट बिंदु जो प्लानीमीटर है इसका यूज़ नहीं होता। बिंदु प्लानीमीटर डॉट जो प्लानीमीटर है इसका मैप को लघुकरण करने हेतु यूज़ नहीं किया जाता। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 98, और हमेशा शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात से एक क्वेश्चन बनता है। भाई इस शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात से हमारे यहाँ सर्दियों में वर्षा होती है, यानी विंटर में, और विंटर में जो वर्षा होती है ना वो हमेशा रिमझिम रिमझिम होती है, इतनी तेज़ गर्मियों जैसी मूसलाधार थोड़ी ना होती है, कभी भी विंटर में गर्मियों जैसी वर्षा नहीं होती, तो मूसलाधार वर्षा तो हमारी गर्मियों में होती है। तो यही जो पहला ऑप्शन था यही रॉन्ग था, ठीक है, नहीं पूछा था वैसे भी। अस्थिर मौसम रहता है चक्र शीतोष्ण जब आपके सब ट्रॉपिकल या टेम्परेट जो साइक्लोन आते हैं, कोहरा सर्दियों में कोहरा छा जाता है, दिखता नहीं है, और जो समदाब रेखाएं हैं वो चारों ओर फैल जाती हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए ही गलत है, बाकी तीनों करेक्ट है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 99, कोरियालिस बल और इसके प्रभाव के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है।
जो कोरियालिस बल होता है ना आपका, समझते हो ना कोरियालिस बल, यानी जीरो डिग्री के आसपास पवने उत्तरी गोलार्ध में उत्तर की ओर और दक्षिण गोलार्ध में दक्षिण की ओर मुड़ जाती है, इसे ही बोलते हैं कोरियालिस बल। तो ये अगर हम बात करें ना, ठीक ध्रुवों पर यह शून्य होता है, इस बात को लेके कि भाई बिल्कुल जीरो पो, पोलर एरिया पर बात कर दी कि भाई बिल्कुल जीरो होता है, तो यही कथन आपका क्या है, आ, सही नहीं है, क्योंकि ध्रुवों पर ये बल अधिकतम होता है। कोरियालिस जो बल होता है ना ध्रुवों के निकट, देखो पवनों में विक्षेपण ध्रुवों के निकट अधिक पाया जाता है, ये बिल्कुल करेक्ट है। और ये पृथ्वी के घूर्णन का परिकार, पृथ्वी जब अपने अक्ष पर घूमती है यानी रोटेशन की वजह से ही कोरियालिस बल बनता है। और भाई उत्तरी गोलार्ध में पवनें अपनी दाईं ओर विक्षेपित हो जाती है और दक्षिणी गोलार्ध में दाईं। तो ए बी सी तीनों करेक्ट है, बट ये गलत है, ठीक ध्रुवों पर ये बल अधिकतम होता है ना कि शून्य। ठीक है, नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर हंड्रेड। यहाँ पर हमें कुछ मैप प्रक्षेप प्रोजेक्शन है और हमें बताना कौन सा प्रोजेक्शन क्या दिखाता है। ठीक है, तो यहाँ पर दिगंशीय, दिगंशीय जो प्रोजेक्शन है वो दिग, देखो नाम से भी पता चल रहा है दिग दिशा, तो दिगंशीय जो प्रोजेक्शन होता है वो शुद्ध दिशा दिखाता है। ऑर्थोमोर्फिक हमें एक शुद्ध आकृति, देखो मॉर्फिक, मॉर्फिक, मॉर्फिक वर्ड का मीनिंग क्या होता है, आकृति। अगर आप वर्ड मीनिंग से भी करते हैं ना तब भी ये क्वेश्चन सोल्व हो जाएगा। मोर ऑर्थोमॉर्फिक शुद्ध आकृति को दिखाता है। होमोलोग्राफिक, होमोलोग्राफिक ये दिखाता है भाई जो आपका होमोलोग्राफिक है ये एक दिश नौपथ रेखा को, और मर्केटर वाला शुद्ध क्षेत्र, मर्केटर तो सबने पढ़ा ही होगा प्रोजेक्शन, ये हमेशा शुद्ध क्षेत्रफल यानी इक्वल एरिया। वैसे मर्केटर के प्रोजेक्शन का नाम भी यही था, मर्केटर ऑफ इक्वेंटुएंट, कुछ इस तरीके का एरिया है ना, तो इक्वल एरिया प्रेजेंट करता था मर्केटर का शुद्ध क्षेत्रफल। ओके, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 101। यहाँ पे कोपेन महोदय के जलवायु वर्गीकरण से एक क्वेश्चन हमेशा आता है, यहाँ पे बताना कौन सा सुमेलित नहीं है। तो भाई सी एफ बी, एफ यानी आपकी रेनफॉल ज़्यादा, एफ का मीनिंग ठीक है, और सी हमेशा मध्याक्षांश वाले इलाकों को दिखाता है सी कोपेन के अनुसार। तो यहाँ पे पश्चिमी तटीय समुद्री बिल्कुल करेक्ट, क्योंकि पश्चिमी तटीय समुद्री पर वर्षा तो ज़्यादा होती ही है, तो ये तो करेक्ट है। सी एस ए भूमध्य सागरीय जलवायु को दिखाता है, C S A correct. A W उष्णकटिबंधीय सवाना जलवायु को दिखाता है A W. D F A ये उक्ष सूक्ष्म महाद्वीप। अब यहाँ पे जो सूक्ष्म वर्ड है ना ये रॉन्ग है, क्योंकि एफ हमेशा रेनफॉल को दिखाता है, वो तो यहाँ पर आर्द्र आना चाहिए, तो यही रॉन्ग है, तो option number D is correct. Next आता है क्वेश्चन नंबर 102, पद सवासीन वर्ग संबंधित है। भाई ये कोबर का था भू अभिनीति सिद्धांत, कोबर महोदय का जियो साइन सैनिकलन जो थ्योरी थी उसी से रिलेटेड था सवासीन वर्ग। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 103। यहाँ पर हमें सही उत्तर का चयन करना है। ये तो इजी सा क्वेश्चन था। प्रमुख यामोत्तर अंतर्राष्ट्रीय जो हमारी डेट लाइन है वो 180 डिग्री देशांतर रेखा को बोलते हैं। मकर रेखा सबको पता है साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण में, और प्रमुख यामोत्तर बोलते हैं भाई टाइम लाइन को जो कि जीरो डिग्री देशांतर पर है। ओके, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 104, निम्नलिखित कथनों का परीक्षण करिए और सही उत्तर का चयन कीजिए। जो फैल्सिक चट्टानें हैं उनका रंग हल्का होता है। एक बैथोतिल का तल दृश्यमान होता है। एक बैथोलिथ का तल कैसे देखोगे? बैथोलिथ तो भाई आपके बिल्कुल पर्वतों की जड़ में होते हैं और पर्वतों की जड़ देख सकते हैं क्या हम? नहीं ना, तो ये गलत है। ग्रेनाइट और रायोलाइट ये मैफिक चट्टाने नहीं, ये फेल्सिक चट्टाने हैं। ऑप्शन नंबर केवल आ करेक्ट है। जो फेल्सिक चट्टाने होती है उनका रंग हल्का होता है और मैफिक चट्टानों का रंग गहरा होता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका, option number A is correct. मैं जो फेल्सिक चट्टाने उनका रंग हल्का होता है। नेक्स्ट आता है बहुशंकु जो प्रक्षेप है, यानी आपका जो पॉलीकोनिक प्रोजेक्शन है, इसका जो आविष्कार किया था वो फर्डिनेंड हैसलर महोदय ने किया था, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 106। यहाँ पर कुछ धाराएं दी गई हैं समुद्र की, आपको बताना कौन सी धारा कैसे बहती है, ठीक है। तो यहाँ पर हम धाराएं करेंगे। तो सबसे पहले भाई अगुलहास धारा, अगुलहास धारा आपकी हिंद महासागर में बहती है, दक्षिणी हिंद महासागर में, साउथ में अगुलहास धारा जो आपकी मोजाम्बिक धारा है और ये मेडागास्कर धारा है, दोनों नीचे उतरती है ना अफ्रीका के पूर्वी तट पर, ये दोनों धारा बहती है। आगे चलकर इन्हें अगुलहास धारा के नाम से जाना जाता है जब दोनों आपस में मिल जाती है। बेगुला धारा, ये जो बेगुला धारा है ये अपनी दक्षिणी अटलांटिक महासागर में बहती है, बेगुला की धारा। लैब्राडोर की धारा भैया आपके उत्तरी अटलांटिक महासागर में, ये कनाडा के उत्तर से बहकर आती है, आपके ग्रीनलैंड के पश्चिमी तट से बहकर आती है लैब्राडोर से, लैब्राडोर की धारा। और कनारी की धारा जो बहती है वो आपकी अफ्रीका के तट पर बहती है, यानी उत्तर पश्चिमी अफ्रीका के तट पर कनारी की धारा ठंडी जल धारा है, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 107 और ये जो क्वेश्चन है ना, ये मेलानेशिया जो द्वीप समूह है, ये न्यू गिनी द्वीप समूह, ये आपका जो मेलानेशिया द्वीप समूह ये आपका प्रशांत महासागर में पड़ता है। और ऑस्ट्रेलिया का जो न्यू गिनी है, ऑस्ट्रेलिया के नॉर्थ में मेलानेशिया द्वीप समूह आता है। ये सारे द्वीप समूह मैंने अपने चैनल पर करवा रखा है, माइक्रोनेशिया, मेलानेशिया और, और आपका एक और था पोलिनेशिया। तो पोलिनेशिया इनमें से सबसे बड़ा है माइक्रोनेशिया और मेलानेशिया, ठीक है। ये तीन चार ग्रुप आते हैं, ग्रुप ऑफ आइलैंड है ये, और इन चारों ग्रुप को आपस में ऑस्ट्रेलिया के साथ जब मिला दिया जाए तो ओशेनिया भी कहते हैं इन्हें, ठीक है। तो ये उसी का पार्ट है। यहाँ पर स्केल से क्वेश्चन है भाई, स्केल निकालना है, three inch is equal to one mile. तो यहाँ पर पता है हमें तिरसठ हज़ार तीन सौ साठ, ठीक है, एक मील में इतने इंच होते हैं, तो इसको हम कुछ नहीं करना, थ्री से डिवाइड कर देंगे, ठीक है, ये हमारा आंसर बन जाएगा। देखो आ गया है इक्कीस हज़ार एक सौ बीस। कुछ नहीं करना था, एक इंच में, एक मील में आपको इंच पता होने चाहिए और फिर उस इंच को हम डिवाइड कर देंगे। नेक्स्ट आता है ऑटोसिमिड की अंतरतारक धूल परिकल्पना किन वैज्ञानिकों के पूर्ववर्ती विचारों पर आधारित थी? भाई कांट और लाप्लास। लाप्लास की निहारिका परिकल्पना थी और कांट महोदय की थी। इन दोनों की जो थ्योरी थी, हाइपोथेसिस थी, उसी पर बेस्ड थी अंतरतारक धूल परिकल्पना जो कि ऑटोसिमिड की थी। ओके, तो आपको ये याद रखनी है सारी परिकल्पना, ये आपकी महासागरों, ये सॉरी महासागर ब्रह्मांड से रिलेटेड थी। नेक्स्ट आता है हमारी जो महासागर है उसके अंदर पंख जो निक्षेप है वो सबसे ज़्यादा कौन से किसके हैं भाई? ग्लोबिजेरिना की। ग्लोबिजेरिना सबसे ज़्यादा मात्रा में समुद्र के अंदर पाई जाने वाली पंख है, सबसे विस्तृत, सबसे ज़्यादा फैली हुई और सबसे ज़्यादा गहराई पर भी। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 111, ब्लैक फॉरेस्ट और वासेसिस पर्वत के मध्य राइन नदी बहती है। देखो इस तरीके से भी आप इसका आंसर दे सकते थे। ब्लैक फॉरेस्ट और वासेसिस दोनों ब्लॉक माउंटेन है और राइन नदी विश्व की भ्रंश घाटी से होकर बहती है, यानी ब्लॉक माउंटेन भ्रंश पर्वत है, ये भ्रंश पर्वतों के बीच से राइन नदी बहती है, तो राइन नदी इज करेक्ट आंसर. नेक्स्ट आता है अश्व अक्षांश किस वायुदाब पेटी। देखो बड़ा इजी क्वेश्चन है, उपोषण उच्च वायुदाब पेटी, कल ही मैंने पढ़ाया है ये अपने चैनल पर। भैया अश्व अक्षांश वाली स्टोरी भी समझाई है कि घोड़ों को फेंक देते थे इन अक्षांशों पर, हवा रुक जाती थी काफ़ी काफ़ी दिन तक। तो राइट आंसर हमारा हमारा क्या हो जाएगा, उपोषण उच्च वायुदाब। देखो उपोषण निम्न वायुदाब पेटी नहीं होती, उपोषण हाई प्रेशर बेल्ट होती है, क्योंकि भूमध्य रेखा की सारी हवा यहाँ आ जाती है, तो ये उपोषण उच्च वायुदाब पेटी होती है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 113, कौन सा डेविस के भौगोलिक चक्र से रिलेटेड नहीं है? तो जियोग्राफिकल सर्कल से रिलेटेड। देखो उत्थान की धीमी गति, ये बिल्कुल गलत है। डेविस महोदय ने कहा था अपने भौगोलिक चक्र में जो जब भी उत्थान होगा ना तो वो धीमी गति से नहीं होगा, वो पूरी स्पीड से होगा। तो उत्थान की तीव्र गति माना था, जो सतला करती है संरचना प्रक्रम और अवस्था का प्रतिफल है, इसे डेविस की त्रिकुट भी कहते हैं। ये कथन बिल्कुल करेक्ट है। पैनी प्लेन का भी डेविस ने दिया था और मोने डनांक, पैनी प्लेन यानी एक संप्राय मैदान में जब सारी सतलाकृतियाँ लास्ट में एक सम प्लेन मैदान में बदल जाती है तो उस प्लेन मैदान को डेविस महोदय ने पैनी प्लेन कहा था। मोने डनांक क्या कहा था, जब रिवर की लास्ट स्टेज हो जाती है तो बीच में कुछ लास्ट में कुछ पहाड़ियाँ बच जाती हैं जिन्हें रिवर काट नहीं पाती, उन्हीं पहाड़ियों को नाम दिया था मोनो डनांक डेविस महोदय ने। तो उत्थान की धीमी जो दर की बात करें तो धीमी दर नहीं दी थी, उत्थान की तीव्र गति बताई थी डेविस महोदय ने। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 114, ज्वालामुखी राख के संगठित होने से वही टफ बनता है। ठीक है, सिल होती है, सिल ये बोलते हैं एक पतली सीट को, एक, एक सेंटीमीटर से भी जो पतली शीट बनती है ना उसे बोलते हैं सिल। ठीक है, ज्वालामुखी के जमाव से। स्कोरिया होते हैं, ज्वालामुखी चट्टान तो आप सभी जानते हो, स्कोरिया होते हैं, ये भी एक पत्थर टाइप होते हैं जब भी ज्वालामुखी विस्फोट होता है। जब ज्वालामुखी की राख आपस में चिपक कर जम जाती है तो उसे कहते हैं टफ। तो राइट आंसर होगा टफ। ठीक है, टफ। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 115, यहाँ पर कुछ कथनों का प्रशिक्षण कीजिए और सही उत्तर का चयन करना है। एटोल प्रवाल द्वीप के वलयाकार द्वीप है, चौरस शिखर युक्त ज्वालामुखी के जलमग्न द्वीप गियो कहलाते हैं या गियोट कहलाते हैं, बिल्कुल करेक्ट है ये तो। महासागरों महासागरों में मगन ढालों का जो औसत होता है वो 10 डिग्री, ये बिल्कुल रॉन्ग है भाई, 10 डिग्री कहाँ से होता है, 2 से 5 डिग्री के बीच होता है, 2 डिग्री से 5 डिग्री के बीच होता है। तो यहाँ पर हमारा जो आंसर होगा ना आ और बा दोनों सही। ठीक है, जो हमारे एटोल प्रवाल द्वीप होते हैं वो वलयाकार द्वीप होते हैं, कुछ इस तरीके के होते हैं ये, तो इस तरीके के वलयाकार द्वीप होते हैं ये, आ और बा दोनों करेक्ट हैं और सी गलत है, 2 से 5 डिग्री होता है। नेक्स्ट आता है शांत सागर, तो भाई चंद्रमा पर है शांत सागर।
शांत सागर हमारा चंद्रमा पर पड़ता है, ठीक है। शांत सागर सी ऑफ ट्रैंक्विलिटी किस पर है? मून पे, याद रखना मून पे है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 107, टेरा, टेरा जो रोसा मिट्टी है इसके बारे में बताना है हमें। टेरा रोसा मिट्टी, टेरा रोसा मिट्टी की बात करें तो जो टेरा रोसा मिट्टी है इसका रंग लालाई युक्त लाल होता है, सुप्रभात अच्छी तरह से सूखने वाली मिट्टी है, पीएच तटस्थ होता है। तो भाई ये लाल मिट्टी से मिलती जुलती होती है टेरारोसी मिट्टी। वर्ल्ड की जो मिट्टियाँ होती है, ये सारा कुछ मैंने पेड कोर्स में डिटेल में बच्चों को करवा रखा है। सुप्रभावित अच्छी तरह से सूखने वाली मिट्टी होती है, पीएच बिल्कुल सामान्य होता है, तटस्थ होता है। तो आ बा सा तीनों करेक्ट हो जाएंगे। लाल मिट्टी से मिलती जुलती मिट्टी होती है टेरा रोसा मिट्टी। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 118, एलन बर्ग का पारितंत्र, यानी एलन बर्ग का जो इकोसिस्टम था उनके अनुसार जो वन पारितंत्र है उन्होंने इसमें किसमें शामिल किया था? मैक्रो इकोसिस्टम में। राइट आंसर हो जाएगा मैक्रो, ठीक है। जो मैक्रो यानी वर्ल्ड लेवल, बड़े लेवल पर महापारितंत्र में शामिल किया था उन्होंने वन पारितंत्र को। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 119, द्वितीय सर्वव्याप्त लवण, भाई मैग्नीशियम क्लोराइड। पहले नंबर पर आता है सोडियम क्लोराइड, दूसरे नंबर पर आता है मैग्नीशियम क्लोराइड। और अगर पूछे कि हमारे समुद्र में सबसे ज़्यादा कौन से यौगिक है तो क्लोराइड, क्लोराइड सबसे ज़्यादा है। तीसरे नंबर पर आ जाते हैं सल्फेट, मैग्नीशियम सल्फेट, ठीक है। तो पहला, दूसरा, तीसरा तीनों आपको याद होनी चाहिए और इनकी मात्रा भी। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 120, सर्क उत्पत्ति का बर्गश्रुड सिद्धांत किसने दिया था? जॉनसन महोदय ने। जॉनसन महोदय का था बर्गश्रुड सिद्धांत सर्क उत्पत्ति का, कि हिम नदी में जो हिम नदी ग्लेशियर है जो सर्क बनाती है, जैसे किसी पहाड़ी को काट के यहाँ पर एक कुर्सी नीमा, कुर्सी नीमा जो सतलाकृति का निर्माण करती है तो इसे बोलते हैं सर्क। तो इस सर्क को, अ, बनाने से रिलेटेड जॉनसन का था बर्गश्रुड सिद्धांत। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 121, यहाँ पे कुछ खनिज है और यहाँ पर कुछ वर्ल्ड लेवल पर कंट्रीज के नाम दिए गए हैं, आपको बताना कौन सी कंट्री, ठीक है, यहाँ पर है। तो चलिए सॉल्व करते हैं। तो चलो भाई इसको सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर जो बॉक्साइट है वो वीपा, ऑस्ट्रेलिया के वीपा में बॉक्साइट मिलता है, ठीक है। आयरन आयशक की बात करें तो आयरन आयशक आपका मिलता है गोल्ड्सवर्थी ऑस्ट्रेलिया में। निकेल की बात करें तो निकेल मिलेगा ग्रीनवेल ऑस्ट्रेलिया में, और सीसा और जस्ता ब्रोकन हिल। तो यहाँ पर ये इसका, अ, करेक्ट ऑप्शन था, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर 2। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 122, तुंगता बारंबारता वक्र यानी अल्टीमेट्रिक फ्रीक्वेंसी, ये समुद्र तल से बहुत बार एग्जाम में पीजीटी लेवल में बार बार रिपीटेड होने वाला क्वेश्चन है और इसके बारे में मैंने पेड कोर्स में डिटेल में पढ़ा रखा बच्चों को। तो समुद्र तल से ऊपर की ऊंचाई वाले जो क्षेत्र होते हैं उनका प्रदर्शन करने के लिए, यानी सी लेवल से ऊंचाई का प्रदर्शित करने के लिए अल्टीमेट्रिक फ्रीक्वेंसी का यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट आता है बोट पीपल क्या थे? बोट पीपल किससे रिलेटेड थी भाई? 1970 और सॉरी उन्नीस अस्सी के दशक में वियतनाम के लोगों ने काफ़ी भारी मात्रा में स्थानांतरण किया था, यानी ये, अ, भाग, अ, माइग्रेशन किया था इन्होंने। और ये इन्होंने जो माइग्रेशन किया था ना बोट में बैठ के किया था, ठीक है, बोट में ये बैठकर भागे थे, तो इसलिए इसे बोट पीपल कहते हैं।
नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 124, और ये मैंने अभी यूट्यूब चैनल पर भी करवाए हैं आपको, जलीय राष्ट्रीय जलमार्ग। तो कोटापुरम से कोलम तक हमारा नेशनल हाईवे सॉरी जल मार्ग तीन पड़ता है, ठीक है। आपको पता है इलाहाबाद से धुबरी जो है, इलाहाबाद से धुबरी ये हमारा पहला है और पहला ही सबसे बड़ा है, और ये तीसरा भी, ठीक है, इनको याद रखना। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 125, ये तो इजी सा क्वेश्चन था। नवीन वलित पर्वत, तो सबको पता है हिमालय नवीन वलित पर्वत में आता है, अवशिष्ट पर्वत में अरावली आता है, ठीक है। नवीन वलित पर्वत में सॉरी हिमालय आता है और अवशिष्ट पर्वत में अरावली आता है। ज्वालामुखी पर्वत की बात करें और भ्रंशोत्थत पर्वत की बात करें तो देखो जो आपका भ्रंशोत्थत पर्वत है, भ्रंशोत्थत पर्वत में हम किसे डालेंगे? राजमहल को। भ्रंशोत्थत पर्वत में राजमहल को और भाई ज्वालामुखी पर्वत में सह्याद्री को, क्योंकि पश्चिमी घाट महाराष्ट्र राज्य कभी पहले कभी यहाँ दक्कन के पठार पर ज्वालामुखी फटा करते थे ना, तो हम सह्याद्री पश्चिमी घाट का ही तो दूसरा नाम है, तो इसे ज्वालामुखी में डालेंगे तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर हमारा फोर करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, option number four is correct. Next आता है क्वेश्चन नंबर 126, हमें बताना कौन सा उद्देश्यवादी थे भाई? कार्ल रिटर, ठीक है, कार्ल रिटर महोदय जो था वो उद्देश्यवादी था, कार्ल रिटर उद्देश्यवादी था। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 127, यहाँ पर हमें कुछ जनजाति का प्रतिनिधित्व बताना है। भारत में जो निग्रेटो प्रजाति है उसका प्रतिनिधित्व कौन सी जनजाति करती है? तो भाई भारत में अगर सेंटिनेली और जारवा, संथाल और मुंडा नहीं आएगा, सेंटिनेली और जो जारवा है ये दोनों नेग्रिटो प्रजाति का प्रतिनिधित्व करती है इंडिया के अंदर। नेक्स्ट आता है यहाँ पर रेवेन्यू चैन की मानक लंबाई बतानी थी, राजस्व chain, standard length of revenue chain, ये तैंतीस फुट होती है। कितनी होती है? तैंतीस फुट, थर्टी थ्री फुट होती है इसकी। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 129, 2015 विश्व जनसंख्या दिवस 2015 की निम्न में से कौन सी विषय वस्तु थी? तो आपातकाल में असुरक्षित जनसंख्या, ठीक है, आपातकाल में असुरक्षित जनसंख्या, ये थीम रखी गई थी भाई 2015 में दो विश्व जनसंख्या दिवस की। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 130, कौन सा सुमेलित नहीं है? तो देखो मानव पारिस्थितिकी बैरोज महोदय का था, इतिहास का भौगोलिक धुराग मैकेंडर महोदय ने ये थ्योरी दी थी पोटेंट, रुको और जाओ टेलर महोदय का था, प्रसंभववाद ये आपकी ब्लास महोदय का नहीं था क्योंकि ब्लास महोदय तो संभववाद से रिलेटेड थे, ब्लास महोदय संभववाद से रिलेटेड थे, ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा आपका आंसर। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 31, हैडन के वर्गीकरण के अनुसार लियोट्रिकी यानी मानव प्रजाति के बालों का ऊर्ध्व काट है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें हैडन के वर्गीकरण के अनुसार जो लियो टिकरी है यानी जो लियो टिकरी यानी मानव प्रजाति के बालों का ऊर्ध्व काट है वो लगभग 80 है, ठीक है। हैडन का वर्गीकरण आपको अच्छी तरीके से पढ़ना पड़ेगा, हैडन के वर्गीकरण से हमेशा एक नंबर का क्वेश्चन एग्जामिनर डालता है पीजीटी में।
नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 132, भारत में निम्न में से किस सिंचाई के स्रोत के द्वारा अधिकतम क्षेत्र संचित होता है? अगर भाई यहाँ पे कुएं और नलकूप ना दिए गए थे तो आंसर कुछ और होता, बट यहाँ पर कुआं और नलकूप दोनों इकट्ठे दिए हुए हैं, तो सबसे ज़्यादा जो सिंचाई होती है भारत में कुओं और नलकूपों से होती है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 133, T in O map ये अंधयुग के दौरान आए थे। अंधयुग के दौरान T in O map युग यूज हुए थे ज्योग्राफी के अंदर। अंधयुग में ज़्यादा कुछ तो काम नहीं हुआ, बट यूरोप में आए थे U in T in O map. Next आता है मबूती तवा या बात्सवा समूह, ये पिग्मी जनजाति के समूह है। पिग्मी जनजाति कांगो बेसिन अफ्रीका में मिलती है ज़्यादातर देखने को, ठीक है, अफ्रीका के कांगो बेसिन में। तो मबूती, तवा और भाई आपकी बातसवा ये पिग्मी जनजाति के लोग हैं। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 135, कौन सा कथन असत्य है यानी गलत है? तो संपूर्ण प्रायद्वीपीय भारत केवल आर्कियन चट्टानों से बना, ये कथन आपका असत्य है यानी गलत है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, क्योंकि देखो प्रायद्वीपीय भारत की बात करें तो आर्कियन के अलावा ग्रेनाइट से भी बना है, नीस से भी बना है, ज्वालामुखी चट्टानों से भी बना है, तो बहुत सारी चट्टानों से बना है, तो केवल आर्कियन चट्टानों से ये नहीं बना है। प्रायद्वीपीय भारत को बंगाल नीस भी कहते हैं, बिल्कुल करेक्ट। भारत की प्राचीनतम जो चट्टानें हैं आर्कियन समूह से रिलेटेड है, बिल्कुल करेक्ट। हमारे हिमालय पर्वत में भी आर्कियन चट्टानें देखने को मिलती हैं। हिमालय देखो, जैसे हिमालय का केंद्रीय भाग आर्कियन चट्टानों से निर्मित है, ये भी बिल्कुल करेक्ट है। हिमालय का अधिकतर भाग तो अवसादी चट्टानों से बना है, बट उसके अलावा आर्कियन चट्टानें भी हिमालय में आती हैं। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 136, दूरस्थ संवेदन शब्द का सबसे पहले यूज करने वाले थे भाई प्रुंट महोदय। एवलिन प्रुंट ने सबसे पहले रिमोट सेंसिंग वर्ड को यूज किया था, रिमोट सेंसिंग वर्ड। देखो अब ये I T C Z, कल ही मैंने इससे रिलेटेड क्वेश्चन डाला है। I T C Z क्या होता है? भारतीय मानसून उत्पत्ति की गतिक संकल्पना के अनुसार ग्रीष्म आयानात, यानी ये लगा लो कि साढ़े तेईस डिग्री पर नॉर्थ में सूर्य की किरणें सीधी है, ग्रीष्म आयानात है, ठीक है। तो जो नॉर्थ I T C Z है वो कहाँ तक विस्तृत होगा? तो कल ही मैंने आपको बताया था कि भाई 30 डिग्री उत्तरी अक्षांश तक, जब आपका सूर्य कर्क रेखा पर होगा तो 30 डिग्री उत्तरी अक्षांश तक पहुंच जाएगा I T C Z, और जब आपका दक्षिणी यानी मकर रेखा पर सूर्य सीधा होगा तो 30 डिग्री दक्षिणी अक्षांशों तक पहुंच जाएगा I T C Z. Next आता है क्वेश्चन नंबर 138, 2011 की जनगणना के अनुसार निम्न में से किस राज्य में महिला कार्य सहभागिता दर सबसे कम थी? तो भाई पंजाब राज्य में। राइट आंसर हो जाएगा पंजाब राज्य में सबसे कम थी। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 139, पृथ्वी की सतह से जीपीएस उपग्रह की कक्षीय ऊंचाई। देखो जियो स्टेशनरी की तो सभी जानते हैं 36,000 किलोमीटर, और जीपीएस जो उपग्रह है इसकी जो ऊंचाई होती है लगभग 20,200 किलोमीटर, ठीक है। तो इसको याद रख लेना, जीपीएस उपग्रह की जो हाइट होती है, कक्षीय ऊंचाई होती है 20,200 किलोमीटर। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 140, यहाँ पर कुछ घाटियां हैं, आपको बताना कौन सी घाटी किस राज्य में।
हमें बताना कौन सी सुमेलित नहीं है। तो शांत घाटी ये तो सबको पता है, साइलेंट वैली आपकी केरल में है, नुब्रा घाटी जम्मू कश्मीर में है, मिलाम उत्तराखंड में, मिलाम ये सारी पढ़ा रखी है मैंने। सिक्किम में जोहार, ये घाटी जो सिक्किम में नहीं है, तो ये ऑप्शन आपका रॉन्ग है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 141, निम्नलिखित में से भारत म्यांमार सीमा पर कौन सा स्थित नहीं है? भाई देखो यहाँ पर ऊपर पड़ता है अरुणाचल प्रदेश, फिर नागालैंड, फिर मणिपुर और फिर यहाँ पर आता है मिजोरम। तो ये चारों राज्य भारत म्यांमार के साथ बाउंड्री बनाते हैं। त्रिपुरा इधर पड़ता है, त्रिपुरा, तो यहाँ पर त्रिपुरा गलत है, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 142, निम्न कथनों का विचार कीजिए, कूट का प्रयोग करते हुए सही उत्तर का चयन करना है। भारत की 50% जनसंख्या 10% क्षेत्र में संकेंद्रित है, तो नियर अबाउट अगर हम बात करें ना तो यहाँ पर ये कथन ठीक है। भारत की नगरीय जनसंख्या कुल जनसंख्या का लगभग 30.20% है। तो भाई अगर यहाँ पर हम देखें ना, बिल्कुल एग्जैक्ट अगर हम बात करें इस चीज़ की, तो आपकी बिल्कुल एग्जैक्ट ये डेटा नहीं है, तीस पॉइंट बीस नहीं है, इकतीस पॉइंट समथिंग है, तो ये आपका रॉन्ग है। भारत की 75% से अधिक नगरीय जनसंख्या प्रथम श्रेणी के नगरों में संकेंद्रित है, ये भी गलत। प्रथम श्रेणी यानी महानगरों में, भारत की इतनी अधिक पॉपुलेशन केवल महानगरों में, ये भी रॉन्ग है। तो एक केवल आ हमारा ठीक है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 143, निम्न में से कौन सा स्वच्छंद उद्योग नहीं है? स्वच्छंद यानी वो उद्योग होते हैं जिसमें वेस्टेज वगैरह कम होती हैं और ये उद्योग कहीं पर भी स्थापित किया जाता है, इनको कोई प्रभावित नहीं करता, जैसे हीरा कटाई, हाईटेक, कंप्यूटर चिप। बट जो एल्यूमिनियम है इसके लिए बहुत सारी कच्ची सामग्री चाहिए, तो इसे कहीं पर भी स्थापित नहीं कर सकते। तो स्वच्छंद उद्योग कौन सा नहीं है? एल्यूमिनियम। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 104, कौन सा सुमेलित नहीं है हमें बताना है। बर्गेस महोदय ने दिया था आपकी साकेंद्रीय जोन मॉडल, बिल्कुल करेक्ट। उलमेन महोदय का था भूनाभिक मॉडल, करेक्ट। कोल्बी महोदय का खंड मॉडल, खंड मॉडल कोल, कोल्बी महोदय का नहीं था, ठीक है। और कोटि, कोटि आकार नियम जिफ महोदय का, ये भी ठीक है। जो खंड मॉडल था भाई वो आपके मान महोदय का था, कोल्बी महोदय का नहीं था, मान महोदय का था खंड मॉडल, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट आता है कील नहर किसे जोड़ती है भाई? उत्तरी सागर को बाल्टिक सागर से जोड़ती है कील नहर, ऑप्शन नंबर ए। यूरोप में पड़ती है, 99 किलोमीटर लंबी नहर है ये। नेक्स्ट आता है भाई क्वेश्चन नंबर 146, यहाँ पर काला कुरु, काला यानी हमें क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाना है। आस्ट्रालोपिथिकस, होमो इरेक्टस और होमो सेपियंस। तो सबसे पहले अगर हम बात करेंगे बिल्कुल ही सीक्वेंस में लगे हुए थे आस्ट्रालोपिथिकस, ये मानव का वो थे, मानव कंकाल उस तरीके का था, मानव का दिमाग के टाइप के उनका सीक्वेंस था ये, ठीक है। आस्ट्रालोपिथिकस आता है, फिर होमो इरेक्टस आता है, फिर होमो सेपियंस आता है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 147, मानव भूगोल अस्थायी पृथ्वी और चंचल मानव के पारस्परिक परिवर्तन से सैंपल महोदय का कथन था। ये कथन इंपॉर्टेंट है। और एक और है कि मानव पृथ्वी तल की उपज है, जो ये लाइन है ये भी सैंपल की थी, याद रखना ये दोनों लाइन एग्जाम में आती है।
अस्थायी पृथ्वी और चंचल मानव के बीच जो रिलेशनशिप होती है मानव भूगोल उसी का अध्ययन है, ये सैंपल ने कहा था जो कि रेड जेल की स्टूडेंट थी। नेक्स्ट आता है मानव मानचित्र पर ये सर्कल और बीच में डॉट, तो सर्कल तो सूर्य को दिखाता है भाई, और जो बीच में डॉट है ये सूर्य प्रकाश, तो आंसर हो जाएगा हमारा सूर्य प्रकाश। पाटभूमि, पाटभूमि किसकी विशेषता है? बांगर, बांगर, भाबर, छोटा नागपुर पठार, दक्कन ट्रैप। तो राइट आंसर हो जाएगा छोटा नागपुर पठार पर है पाटभूमि। ठीक है, जो पाट लैंड्स है वो छोटा नागपुर पठार की विशेषता है। नेक्स्ट आता है और आज की इस क्वेश्चन पेपर का हमारा लास्ट क्वेश्चन पेपर है। ये क्वेश्चन पेपर 2020 का था, एचटेट का। मैंने सोचा कि दो दिन पहले करवा दूं बच्चों को ताकि आपको कोई भी कंफ्यूजन हो वो दूर हो जाए। भाई रडार की फुल फॉर्म पूछी गई थी, रेडियो डिक्टेशन एंड रेजिंग। ठीक है, ये थी रडार की फुल फॉर्म। तो ये थे आपका 2020 का क्वेश्चन पेपर। आशा करती हूँ सारे क्वेश्चन समझ में आ गए हो होंगे। तो वीडियो को अच्छी लगे तो शेयर कर देना और इसके साथ साथ कमेंट करना अगर कोई क्वेश्चन समझ में ना आए तो। फिर मिलेंगे, तब तक के लिए हैव ए नाइस डे।